भारत उच्छवों की भूमी है शायद ही दिन को 65 दिन में कोई एक दिन बचा होगा नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमार एकलवे और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज एंट टिप्स पाकिस्तान के विपक्सिदल जमेत उलामा इसलामी फजल के नेता फजल रह्मान ने पियोके को लेकर मोदी की मनसा पर सवाल उठाते हुए इमरान खान को कट घरे में खड़ा कर दिया है उन्होंने खैबर पक्तून खबा के बन्नू सेहर में एक ऐसा प्यान दिया जिसके बाद पाकिस्तान के पैबद लगे तहमद और ज़्यादा फट गए फजल ने काय की इमरान मुगालते में ना रहे भारत पियोके को लेकर अपनी तयारिया पूरण कर चुका है पहले हम सोचते थे सिरी नगर को कैसे ले पाएंगे अब सोचते हैं मुझवफरबाद को कैसे बचाया जाएगा भारत धर बीते दिन के साथ पियोके पर अपनी घेरबंदी बजबूत करता जा रहा है वे दिन दूर नहीं है जब मोदी की क्यादत में पूरा पियोके भारत का इस्सा बन जाएगा उन्होंने एक बड़ा एलानी अभी किया कि पाकिस्तान का नित्र तु कर रहे इस गोर्बाचेव के पास गिंती के दिनी बचे है पर चाने से पहले इमरान खान पाकिस्तान का पलिता लगाने की तैयारी कर चुका है दरसल इमरान खान को गोर्बाचेव कहने का मतलब उसकी तुन्ना सोवित संके मिखाईल गोर्बाचेव से की गई है गोरबा चेव कराश्पती रहने के दोरान ही सोवित संका विग्टन हुआ था भजलूर के इस ब्यान से याविसाभित हो जाता है कि पियोके पर भारत के एक्षन की आसंका से किस कदर घबराट व्याप्त है ये डर केवल विपक्सी दनोता की सीमित नहीं है बलकि सत्तपक्स में विद्धैसत का माहुल है इस आसंका में उस वक्त आग में घी डालने का काम हुआ जब भारत ने लेसी के अग्यात अस्थानों पर सुदेशी लड़ाकु एरकराप्त तेजस को तैनात कर दिया इस तेनाती में सबसे ज़्यादा चोकाने वाली बात यही है कि सेना के चुनिंदा दिकारियों को ही तेजस की लोकेशन की जानकारी है यानि भारते सेना की मंसा से पूरे पाकिस्तान में अचानक से खलबली मच गई है फजलू ने जो डरपर कट किया है वे अकरन भी नहीं है बलकि उसके पीछे उनका अपना लोजिक मोजूद है आज से ठीक डेट महिने पहले पाकिस्तान की सुप्रीम कोट ने गिट-गिट बाल्टिस्टान में चुनाव कराने के आदेश को स्वीकरती दी थी जिसकी तारीक 18 अगस्ते हुई थी पर 18 अगस्त अब बुजर चुकी है और यह चुनाव को लेकर कोई भी सरगर्मी नहीं है पाकिस्तान तैसुदा तारीक में जीबिम एलेक्शन नहीं करा सका यह इसलिए हुआ कि भारत ने पाकिस्तान को सीदे सीदे चेतावनी दी थी कि भारत के हिस्से में कोई भी राजने तिक गतिवी दी और निर्मानु से स्वीकर नहीं है अब भारत के इसी ब्यान से पाकिस्तान डर गया या फिर किसी दूसरे रास्ते से इमरान को डंडा चढ़ाएगा वे अभी एक रहस्य बना हुआ है लेकिन पाकिस्तान में इमरान द्वार अपने फैसले से कदम खिचने से उन पर बड़े आरोप खुद पाकिस्तानी ही लगा रहे हैं ये सुनकर अचंबा होता है कि इमरान को मोदी से मोटी रकम चढ़ावे में मिल रही है पाकिस्तान में चर्चा है की इमरान खान पिछले दर्वाजी से भारत की मदद कर रहे हैं जिसमें मोदी की तरप से उन्हें बहुत मीडी रकम दी जा रही है जो लोग या रोप लगा रहे हैं उनके पास इसके मजबूत तरक भी मौजूद है वे कहते हैं जो मसूद अजर 15 सालों में वैसली कातक की गोशित नहीं हुआ इमरान के कार्यकाल में यह काम आसानी से हो गया जम्मू कस्मेर से दारा 370 नवास रीप के कार्यकाल में भी हटाई जा सकती थी मगर मोधी सरकार ने उसका टाइम इमरान सरकार में सलेक्ट किया उससे भी चोकाने वाला खुला सा यह है कि बाला कोट इस्ट्राइक के बाद पकड़े गए विन कमांडर अभिनंदर मरत्मान को इमरान 48 गंटे भी नहीं रोक पाई उन्होंने बहुत ही आसानी से उन्हें भरत के अवाले कर दिया इसके साथ ही इमरान विरोद्यों के पास तरगों की भरमार है इमरान खान ने बहुत ही गंबीरता से पाकिस्तान में 40 जारातं की होने की बात अंतराष्ट्य मीडिया में स्विकार की थी जिससे पाकिस्तान को भरी सर्मंद की जेलनी पड़ी थी उन्होंने ये कहकर पाक फोज को निकर पैनने को मजबूर कर दिया कि अफगानिस्तान में तालिबान को परसिक्षन देने में पाक आरमी की भूमिका रही है ये सब काम इमरान खान ने अपने दो साल के कारियकाल में ही किये हैं जबकि इमरान खान को पाकिस्तान में अच्छा परवक्त तमाना जाता रहा है उनके द्वारा ऐसे ब्यान देना लोगों को दालबे काला नजर आता है फजलूर ने मुझे प्रवाद के जाने का संदेख हमा खाव्यक्त नहीं किया है उसके पीछे इमरान के पिछले कारणा में और उनकी वे ब्यान ब्याजियां हैं जिन्होंने पाकिस्तान की साख चोपट ही नहीं की बल्कि पूरे मुल्क में घबराट भी कई गुना बढ़ा दी है लोगों को आसन काय की इमरान अपने कार्यकाल में पियोके को भारत को जरूर सोप देंगे वे नया पाकिस्तान के नाम पर केवल पंजाब को बचा कर रखना चाते हैं बाकि प्रांतों को भी अलग देश बनाने की रणनी थी वे बनी गाला में बैठकर तैय कर चुके हैं इमरान पर मोदी से रकम एठने के टोपी बाजो के आरोपन बे दम नजर आता है क्योंकि जिस तरह वे मजबूत साक्से लेकर आये हैं वे इमरान पर संदेज रूद उत्पन करते हैं क्योंकि इमरान खान ने कस्मीर के नाम पर पाक के तैमंद बाजो को खुब बनाया है लोगों को याद है कि 5 अगस 2019 में मोदी द्वारा जम्मू कस्मीर का इस्ट्रेटस खत्ब किया जाने के बाद इमरान ने कई बड़ी घोशनाई की थी इसमें पहला बड़ा एलान यही था कि उन्होंने लोगों को एलेसी की तरप कूच करने को कहा था मगर दो दिन बाद ही इमरान ने उसे वापस ले लिया फिर उन्होंने विरोध के दूसरे तरीके की शुरुआत की थी जिसमें तैमंद बाजो को दो पैर की नमाज के बाद 30 मिनट के लिए गधाया नरते करने को कहा गा बाद में उस पर भी पलिता लग गया यानि कहीं न कहीं इमरान खान पिछले दर्वाजे से भरत की बदद कर रहे थे और अपनी अनाली जंता को पुछकार कर सांथ करने में वेस्ट थे मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान की इमरान सरकार पर सबसे बड़ा आरोप यह भी है कि वे कस्मीर मुद्दे को ज़्यादा मजबूती सब दुनिया के सामने नहीं रख पाई जबकि नोकर सावाई थे, कूटनित्ग भी पुराने थे, ज़्यादे तर नेता भी पिछली सरकारों से आये थे पर परदान मंत्री बिलकुल अलग था यह कैसे हुआ, यही सवाल पाकिस्तानियों के जैन में आज बकरी कुदान कर रहा है जहां तक मदर्सा कौम के अपने इपरदान मंत्री पर लगाए गए आरोप अपर भारत का नजरिया है तो वे बिलकुल ही साप है भारत का नेतरतुव एक ऐसे व्यक्ति कर रहा है जो केवल देश में ही नहीं, पूरी दुनिया में सरवादिक लोग पिरिया है फिर जिस देश की कमान इमानदार और परिशर्मी व्यक्ति के हाथ में हो वे देश सदेव तरक्की करता है प्यम मोदी क्या करते हैं या कर सकते हैं ये पढ़पाना किसी के बूते की बात नहीं है पर वे जो भी करते हैं भारत के लिए ही करते हैं उसके स्वाबिमान को प्रेरख और अटल बनाने के लिए करते हैं 1948 की टीस उन्होंने पांच अकस 2019 में एक जटके में ही खतब करती प्योक्य को लेकर पूरे भारत का दरिश्टी कोन इस परठ है ये अखंड भारत का बिन हिस्सा है पाकिस्तान इस हिस्से पर गैर कानूनी तरीके से काबिज है अब इस समश्या को ना पाला जा सकता है भारत ने इसे आसिल करने की टाइम लाइन 2019 के अंट तक रखी थी हाला कि करोना मामारी ने इसे जरूर परभावीत किया है पर लगता है यूँ है कि मोधी सरकार का इरादा किसी भी दरश्टी से कमजोर नहीं हुआ है जिस तरह से सीमाओ पर हल चले और L.O.C. के साथ L.A.C. पर फोकस किया जा रहा है उससे यही परतीत होता है कि चीन के साथ पाकिस्तान की भी सामत आने वाली है यानि इस बार केवल P.O. के कोई भारत में साबिल करना लक्षन नहीं है बलकि इमरान के उस ख्वाब को पूरण करने पर जोर है जिसमें वे बनिगाले के शनकक से पाकिस्तान में चारते सुग्याजादी को देख रहे हैं वैसे भी काफी वक्त से दुनिया में नहीं देश नहीं बने है मोदी इसकी सुरुवात पाकिस्तान चाही कर सकते हैं अगर पाकिस्तानियों के तरक परियकीन कर ले तो इमरान के सैयोग से यह और भी आसान हो जाएगा इसके बादी होंग कोंग कुर्दिस्तान व्यतनाम बलुचिस्तान सिंदु देश पंजाब देश को माननता देने की भागदोर सुरू होगी यह कोरी कलपना इसलिए भी नहीं है क्योंकि पाकिस्तान की बरबादी का दायब अपने अंतिम चरण में है इमरान ने पाकिस्तान को वहां लाकर खड़ा कर दिया है जा पियों के जाना तो निश्चित है ही इस मदरसा मुलक के चार टुकड में विवाजित होने का वक्त भी करीब है इसके साथ अनुमती दोस्तों जै ज़वान जै किसान जै हिंद बंदवात प्रम